किसी ने बड़ी कमाल की बात कही है कि अपने हौसले को ये मत बतलाओ कि तुम्हारी परेशानियाँ कितनी बड़ी है, बल्कि अपनी परेशानियाँ को ये बतलाओ कि तुम्हारे हौसले कितने बड़े हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ दीपक कुमार, आपका स्वागत करता हूँ अपने आरजीएम यूट्यूब क्लासेज में। दोस्तों, जो आज का वीडियो है वह सौरमंडल से संबंधित है। दोस्तों, आज हम सौरमंडल के कुछ प्रमुख बिंदुओं को जानेंगे। दोस्तों, इस प्रकार का वीडियो जो होता है सौरमंडल पर आधारित वाले क्वेश्चन आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में एक पूछ ही दिए जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम लोग देखते हैं कुछ ग्रहों इत्यादि के बारे में तथा उनके कुछ महत्वपूर्ण बिंदु को हम लोग जानेंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं हमारा वीडियो। सबसे पहले दोस्तों हम जानेंगे सौरमंडल यानी सोलर सिस्टम। तो दोस्तों क्या बोला है, देखिए, सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले ग्रहों, क्षुद्र ग्रहों, धूमकेतु, धूमकेतु, उल्का तथा अन्य आकाशीय पिंडों को मिलाकर क्या बनता है, सौरमंडल का निर्माण होता है। यानी बोला यहाँ पे देखिए क्या क्या है, ग्रहों, क्षुद्र ग्रहों, धूमकेतु, उल्का तथा अन्य आकाशीय पिंडों के जो मिलाकर क्या चीज का निर्माण होता है दोस्तों, सौरमंडल का निर्माण होता है। हमारा अगला देखते हैं दोस्तों, यहाँ पे बोला है ग्रह, यानी ग्रह किसे कहते हैं दोस्तों, ग्रह क्या है? तो दोस्तों वह आकाशीय पिंड जो सूर्य की परिक्रमा करता है और तारों के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं, ग्रह कहलाते हैं। यानी ग्रह वो वह आकाशीय पिंड जो सूर्य के परिक्रमा करती हो तथा उनका अपना प्रकाश नहीं होता है, वह तारों के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं, तो उसे क्या कहेंगे दोस्तों, ग्रह कहेंगे। आगे हमारा बिंदु है दोस्तों, यदि हम वर्तमान समय में ग्रहों की संख्या की बात की जाए तो आठ है। दोस्तों शुरुआती समय में जब ग्रहों की खोज की गई थी तो उस समय इसकी टोटल मिला के यानी 2006 से पहले हम कह सकते हैं ग्रहों की संख्या 9 थी। यानी जब 2006 में जब जो अंतरिक्ष शास्त्री जो वैज्ञानिक का सम्मेलन हुआ, एक बैठक हुआ, उसमें जो प्लूटो ग्रह था उसे हटा दिया गया तथा उसे बौने ग्रहों की श्रेणी में डाल दिया गया दिया गया। दोस्तों अभी वर्तमान समय में तब से ही ग्रहों की संख्या कितनी हो गई है, आठ हो गई है। तो दोस्तों देखिए वह कौन कौन से ग्रह है, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। दोस्तों यदि हम इसके इंग्लिश में बात की जाए तो Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus और नेपच्यून। दोस्तों इसे हम आगे इंग्लिश में भी बता दिए हैं, जब जब यानी ग्रहों को जैसे हम डिफाइन किए हैं उसको, वहाँ पे इंग्लिश भी इस सब का है। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग आगे बढ़ते हैं।
यदि हम सूर्य से दूरी के अनुसार भी बात करें तो यही क्रम हो जाएगा दोस्तों जो अभी हम बताए हैं। यानी देखिए बोला भी है बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, यही है यानी दूरी के अनुसार भी। लेकिन दोस्तों जो यदि आकार के अनुसार बात की जाए तो ये अलग-अलग हो जाते हैं। जैसे यानी बड़ा से छोटा की बात कर जाए, किया जाए, यानी सबसे बड़ा कौन है, तो देखिए दोस्तों जो ग्रहों में है वह सबसे बड़ा है जुप-, जुपिटर यानी बृहस्पति, उसके बाद आ जाएगा सैटर्न यानी शनि, उसके बाद अरुण, फिर वरुण, फिर पृथ्वी, फिर शुक्र, फिर मंगल और बुध। तो चलिए आगे और देखते हैं। हम शुरुआती करते हैं बुध से, यानी जो मरकरी है उसके बारे में अब हम कुछ जानते हैं। बुध यानी मरकरी। तो देखिए दोस्तों क्या कहा, कहा है, यह ग्रह सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है। यानी सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है दोस्तों, तो वह हो जाएगा बुध। हमारा अगला पॉइंट है दोस्तों, बुध ग्रह पर दिन गर्म और रातें बर्फीली होती है। यानी वहां का दिन जो होता है वो भी गर्म है और रात है तो वहां पे बर्फीली है। यानी ज-, ए, अर्थ जैसा नहीं है कि दिन भी सामान्य रहती है और रात भी सामान्य रहती है, लेकिन वहां पे इस टाइप से कुछ नहीं है। इसका कारण आपको आगे पता चल जाएगा दोस्तों। यह सूर्य की परिक्रमा सबसे कम दिन यानी 88 दिन में पूरा कर लेती है। यानी सबसे कम दिन में कितना, कौन करती है पूरा, यानी बुध। दोस्तों आगे हम देखते हैं बुध ग्रह पर कोई वायुमंडल नहीं है। दोस्तों देखिए जो वहां पे अभी हम बोले भी थे कि बुध ग्रह पर दिन गर्म और रातें बर्फीली होती है, इसका मुख्य वजह एक ये भी है कि बुध ग्रह पर कोई वायुमंडल नहीं है, न ही दोस्तों इसका कोई उपग्रह है। यानी दो ऐसे ग्रह है, हम आगे एक और बताएंगे जिनका कोई उपग्रह नहीं है। तो चलिए दोस्तों आगे हम लोग देखेंगे। ये हो गया बुध से संबंधित। अब आगे आता है यानी सेकेंड नंबर पे, यानी दूरी के अनुसार भी देखा जाए तो सेकेंड नंबर पे आता है शुक्र यानी वीनस। यह पृथ्वी का सबसे निकटतम तथा सूर्य का दूसरा निकटतम ग्रह है। यानी पृथ्वी का सबसे निकटतम कौन है, तो हो जाएगा शुक्र। और यदि सूर्य से दूरी के अनुसार बात की जाए तो ये दो नंबर पे आता है, आता है यानी दूसरा ग्रह है। चलिए आगे और हम बहुत सारे देखेंगे। आगे हमारा पूरे सौरमंडल का सबसे गर्म तथा चमकीला ग्रह है। यानी जो शुक्र है वह पूरे सौरमंडल की बात की जाए, यानी जो अभी हमारे आठ ग्रह है उसमें सबसे ज्यादा गर्म और वह चमकीला ग्रह है। हमारा अगला पॉइंट है दोस्तों, शुक्र अन्य ग्रहों के विपरीत सूर्य की परिक्रमा पूर्व से पश्चिम की ओर करता है, इसलिए इसका सूर्योदय पश्चिम की ओर तथा सूर्यास्त पूर्व, पूर्व की ओर होता है। देखिए बोला क्या है, और जो ग्रह है दोस्तों वह जो है सूर्य, हम अपना पृथ्वी को ही लेते हैं दोस्तों, यह जो सूर्य की परिक्रमा होता है करता है वह वह करता है पश्चिम से पूर्व की ओर, इसलिए यहाँ पे सूर्योदय जो होता है वह पूर्व की ओर होता है। हमारी पृथ्वी की बात कर रहे हैं दोस्तों यहाँ पे, इसलिए सूर्योदय जो है पूर्व की ओर होता है तथा सूर्यास्त पश्चिम की ओर होता है। लेकिन जो शुक्र एक ऐसा ग्रह है, एक और ग्रह है दोस्तों, हम बतलाएंगे उसको भी आगे, जो शुक्र एक ऐसा ग्रह है वो जो है वह सूर्य की परिक्रमा कैसे करता है, पूर्व से पश्चिम की ओर करता है, जिसके कारण इसका सूर्योदय और सूर्यास्त हमारे पृथ्वी के जस्ट उल्टा होती है। हमारा आगे है दोस्तों, इसीलिए इसे सांझ का तारा तथा भोर का तारा के नाम से भी जाना जाता है, यानी मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार के नाम से किसे जाना जाता है। दोस्तों यह जो है क्वेश्चन काफ़ी वीवीआई है और काफ़ी प्रचलित है, क्योंकि अधिकतर परीक्षाओं में एक क्वेश्चन पूछ ही दिया गया है कि मॉर्निंग स्टार और इवनिंग, या फिर पूछ देगा इवनिंग स्टार के नाम से किसे जाना जाता है, किस ग्रह को जाना जाता है। तो दोस्तों इसे आप वीवीआई समझिएगा। आगे हमारा है, इसे पृथ्वी की बहन भी कहा जाता है। किसे कहा जाता है? यानी पृथ्वी की बहन के रूप में शुक्र को कहा जाता है। इसे सौंदर्य का देवता भी कहा जाता है, कहा जाता है किसे? शुक्र को। दोस्तों कभी-कभी क्वेश्चन पूछ देती है कि पृथ्वी की जुड़वा बहन के नाम से किसे जाना जाता है। दोस्तों अभी हम केवल आपको बहन बताए हैं, लेकिन जुड़वा लग जाएगा तो उसे आप कंफ्यूज नहीं होएगा, उसमें शुक्र को ही बोला जाता है। इसके वायुमंडल में पंचानवे परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड और तीन दशमलव पाँच परसेंट नाइट्रोजन है। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग आगे देखते हैं, हमारा अपना जो आ गया पृथ्वी के बारे में अब हम लोग जानेंगे। पृथ्वी यानी यह सौरमंडल का एकमात्र ऐसा ग्रह है जहां जीवन संभव है। हाँ दोस्तों ये तो हम सभी जानते हैं। अगला मेरा पॉइंट है, पृथ्वी के विषुवत व्यास और ध्रुवीय व्यास के बीच लगभग 43 किलोमीटर यानी 43 किलोमीटर का अंतर है। यानी जो विषुवत व्यास और ध्रुवीय व्यास है वो दोनों के बीच में अंतर कितना है दोस्तों? 43 किलोमीटर का अंतर है। हमारा अगला पॉइंट है, पृथ्वी अपने अक्ष पर यहाँ पे साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। दोस्तों पृथ्वी अपने अक्ष पर यानी तेईस हाफ झुकी हुई है। दोस्तों यह अपने अक्ष पर पश्चिम से पूर्व 27 किलोमीटर प्रति मिनट की गति से घूमती है और एक चक्कर तेईस मिनट छप तेईस घंटे छप्पन मिनट चार सेकंड में पूरा कर लेती है। यानी जो अपने अक्ष पे दोस्तों जो हमारी पृथ्वी घूमती है यानी पश्चिम से पूर्व की ओर, वह कैसे घूमती है? 27 किलोमीटर प्रति मिनट की गति से, काफी तेज घूमती है दोस्तों अपने अक्ष पर भी, लेकिन हम लोगों को पता नहीं चल पाता है। यानी 27 किलोमीटर प्रति मिनट की गति से घूमती है और एक चक्कर कितना देर में लगाती है? तेईस घंटे छप्पन मिनट चार सेकेंड, जिसे 24 घंटा मान ही लिया जाता है। दोस्तों जल की अधिक स्थिति या तीन बटा चार भाग होने के कारण इसे नीला ग्रह के नाम से भी जाना जाता है। यानी नीला ग्रह के नाम से कि, किसे जाना जाता है? तो हमारा अपना पृथ्वी है।
इसका एकमात्र उपग्रह कौन सा है? चंद्रमा, चंदा मामा जो है इनका ये जो पृथ्वी है उसका एकमात्र उपग्रह है। दोस्तों हम चंद्रमा पर भी एक अलग सी वीडियो बनाएंगे, वीडियो बनाएंगे, उसे आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, उसमें से भी काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछ ही दिए जाते हैं। पृथ्वी की इसको सूर्य के परिक्रमा करने में 365 दिन 5 घंटे 48 मिनट यानी और 46 सेकंड का समय लगता है। देखिए दोस्तों क्या कहा है, 365 दिन 5 घंटे 48 मिनट 46 सेकंड यानी 365 दिन 6 घंटे मानिए इसको। तो यही होता है दोस्तों लीप ईयर जिसे हम बोलते हैं, यानी लीप ईयर कितने वर्ष में आता है? 4 वर्ष में आता है दोस्तों। यानी वही 300 और समय तो 365 दिन का साल रहता है, लेकिन जो 4 साल जो बाद आता है वो कहाँ से बढ़ जाता है? तो यही जो दोस्तों 6 घंटा हर एक साल बढ़ रहा है ना, 6-6 घंटा करके 4 साल यानी 24 घंटा, वही एक दिन बढ़ जाता है और उसी को हम लोग लीप ईयर के नाम से जानते हैं। दोस्तों आगे है, पृथ्वी के अपने अक्ष पर झुके होना और सूर्य के सापेक्ष स्थिति में परिवर्तन के कारण पृथ्वी पर ऋतु में परिवर्तन देखने को मिलता है, यानी कभी ठंडा, कभी गर्मी, कभी बरसात, इस टाइप से क्यों होता है दोस्तों? अपने अक्ष पर झुका होना और सूर्य के सापेक्ष स्थिति में परिवर्तन तो होते रहता है दोस्तों, क्योंकि वो आखिर सूर्य के जो परिक्रमा करना है तो वो परिवर्तन करेगी तब तो ना सूर्य का परिक्रमा होगा। अब हम लोग आगे देखते हैं दोस्तों, सबसे अधिक चमकीला तारा साइरस, जिसे डॉग स्टार के भी नाम से जाना जाता है, यह पृथ्वी से कितनी दूरी पर है दोस्तों? 9 प्रकाश वर्ष, यानी दूरी मापने की बड़ी पैमाना है प्रकाश वर्ष। उत्तरी गोलार्ध में 21 मार्च तथा 23 सितंबर को रात तथा दिन दोनों बराबर होते हैं। दोस्तों ये भी वीवीआई क्वेश्चन है, क्योंकि पूछ ही दिए जाते हैं कि कब जो है जो है रात और दिन बराबर होते हैं। तो कब होते हैं दोस्तों? 21 मार्च और 23 सितंबर को रात और दिन बराबर होते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक वर्ष में अधिकतम ग्रहों की संख्या 7 हो सकती है। ग्रहों की संख्या यानी ग्रहण दोस्तों यहाँ पे होना चाहिए, लेकिन एक वर्ष में ग्रहण कितनी बार लग सकती है अधिकतम से अधिकतम, यानी 7 बार। दोस्तों इसे आप कंफ्यूजन में मत रहिएगा। ग्रहण जैसे सूर्य ग्रहण, चंद्रमा ग्रहण होता है, वो कितना बार हो सकता है? 7 बार हो सकता है। तो चलिए देखते हैं हमले अगले हम लोग मंगल, मार्स, इसे लाल ग्रह के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों। किसे लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है? तो वो है मंगल। इसके दो उपग्रह फोबोस और डिमोस है, यानी जो मंगल है उसका दो ही उपग्रह है, फोबोस और डिमोस है। इसका व्यास कितना है दोस्तों? 6755 किलोमीटर तथा सूर्य से औसत दूरी 22.5 करोड़ किलोमीटर है। यानी जो मंगल है उसका व्यास कितना है? 6755 किलोमीटर तथा सूर्य से इस, यदि इसकी औसत दूरी की बात की जाए तो 22.5 करोड़ किलोमीटर है। यह सूर्य की परिक्रमा छह सतासी दिनों में पूरा करता है। दोस्तों मंगल पर भी जीवन संभव है, यानी जो बोल रहा है कि मंगल पर भी जीवन संभव है। दोस्तों जहां जीवन संभव की बात आता है तो यानी वहां पे वातावरण है, वायुमंडल है, तभी तो जीवन संभव होगा। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। मंगल ग्रह पर सौरमंडल का सबसे बड़ा ज्वालामुखी ओलिम्पस मेसी और सबसे ऊंचा पर्वत निक्स ओलंपिया जो एवरेस्ट से तीन गुना ऊंचा है। यदि आपको क्वेश्चन आ जाएगा दोस्तों कि सौरमंडल का सबसे बड़ा ज्वालामुखी ओलपिया कौन है, तो, तो इसका तो दोस्तों आंसर हो जाएगा ओलपियस मेसी। और यदि पूछ देगा आपको से किस ग्रह पे है तो कौन सा ग्रह होगा? मंगल ग्रह। और सबसे ऊंचा पर्वत भी है मंगल ग्रह पे ही है, जो एवरेस्ट से तीन गुना ऊंचा है। दोस्तों इसके दिन का मान और झुकाव पृथ्वी के समान है, इसलिए यहाँ पर जीवन संभव है। हम अगला पॉइंट देखते हैं दोस्तों, मंगल ग्रह पर पृथ्वी के समान दो ध्रुव है। इसकी कक्षा तल 25 डिग्री के कोण पर झुका है, जिससे यहाँ ऋतु परिवर्तन पृथ्वी के समान होता है। वही तो हम बोले दोस्तों कि यदि वहां शुरू में ही बोल दिया था कि जब इस पर जीवन संभव है यानी वातावरण है, अब आपको देखने को भी मिल रहा है कि यानी जहां जहां जीवन संभव की बात करेगा वहां पृथ्वी से मिलती जुलती जरूर कुछ ना कुछ होगी ही होगी। तो चलिए दोस्तों इसके लिए इतना ही है। अब हम लोग आते हैं बृहस्पति पर, यानी जुपिटर। यह सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है, यानी सौरमंडल का सबसे बड़ा कौन सा है दोस्तों? बृहस्पति। इसका वायुमंडल ठंडा होता है। किसका ठंडा होता है? तो बृहस्पति का जो वायुमंडल होता है वह ठंडा होता है। इसका व्यास दोस्तों एक लाख इकतालीस हजार नौ सौ अड़सठ किलोमीटर है तथा सूर्य से दूरी की बात की जाए तो कितना है दोस्तों? सतहत्तर दशमलव दो आठ करोड़ किलोमीटर है। यानी जो बृहस्पति है वह सूर्य से दूरी के क्रम में कितना नंबर पे आ गया दोस्तों? पांच नंबर पे आ गया। और इसका जो दूरी यदि किलोमीटर में देखा जाए तो सतहत्तर दशमलव दो आठ करोड़ किलोमीटर है। हमारा अगला पॉइंट है, इसे सूर्य की परिक्रमा करने में ग्यारह दशमलव नौ वर्ष लगते हैं, यानी लगभग लगभग बारह वर्ष लग जाते हैं सूर्य की परिक्रमा करने में। हमारा अगला है, गैनीमेड सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह है। गैनीमेड जो है वह बृहस्पति का उपग्रह है, जो सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह है। दोस्तों देखिए यहाँ हम उपग्रह इसकी भी है, लेकिन हमने जब अध्ययन किया दो तीन बुक में भी देखा तो अलग-अलग बता, मतलब अलग-अलग था, कुछ में कुछ, कुछ में कुछ, इस टाइप से था। तो दोस्तों हम उसे बताना आवश्यक नहीं समझे, सोचे कि जिस चीज़ को हम कंफर्म नहीं होते हैं उसे आप लोगों के बीच में हम नहीं लाना चाहते हैं।
तो चलिए आगे हमारा आ गया सैटर्न यानी शनि। यह पृथ्वी से दोस्तों 700 गुना बड़ा है। कितना बड़ा है? 700 गुना। सोच सकते हैं दोस्तों, आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते हैं। इसका सबसे बड़ा उपग्रह टाइटन है, जो आकार में बुध ग्रह के बराबर है। यानी इसका सबसे बड़ा जो उपग्रह टाइटन है वही जो बुध के बराबर है। आकाश में यह पीले रंग के तारे के समान दिखाई देता है। इसके चारों ओर वलय या कुंडली दिखाई पड़ती है। इसके चारों ओर क्या पड़ती है दोस्तों? वलय, वलय। इसलिए इसे छल्ला, छल्ले ग्रह के नाम से भी जाना जाता है। याद रखिएगा दोस्तों, इसे छल्ले ग्रह के नाम से भी जाना जाता है। टाइटल, टाइटन पर वायुमंडल और गुरुत्वाकर्षण दोनों है। यानी जो शनि का उपग्रह जो टाइटन है, जो बुध के बराबर है, वहां पे वायुमंडल भी है और गुरुत्वाकर्षण भी है। दोस्तों यह सूर्य के प्रकाश का केवल सौवां भाग ही इस ग्रह पर पड़ता है। यानी जो सूर्य का प्रकाश जितना होता है, यदि सौ, यदि मान लीजिए सौ यूनिट यदि वह ऊर्जा यदि सूर्य के प्रकाश से आ रहा है दोस्तों, हम मानने के लिए बोले हैं, तो शनि पर कितना पड़ेगा? केवल एक यूनिट पड़ेगा, बहुत कम। इसका व्यास की बात की जाए दोस्तों, तो इसका व्यास जो है एक लाख उन्नीस हजार दो सौ छियानवे किलोमीटर है तथा सूर्य से दूरी की बात की जाए तो एक सौ बयालीस करोड़ है। चलिए दोस्तों अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा है अरुण। यह पृथ्वी से चौसठ गुना बड़ा है। यानी देख रहे हैं दोस्तों, जितना यदि ग्रहों की दूरी बढ़ते जा रही है तो वह पृथ्वी से बड़ा होते जा रही है। लेकिन एक चीज आप याद रखिएगा दोस्तों, ये पृथ्वी से जरूर बड़े बड़े है, लेकिन जो बृहस्पति है वह सबसे बड़ा ग्रह है। यानी सबसे बड़ा, यानी सबका का क्या बताएं, सबसे बड़ा ग्रह है वो। यदि इसकी खोज की बात की जाए, यानी अरुण यानी यूरेनस की खोज की बात की जाए तो सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में विलियम हर्शल ने की थी। दोस्तों इस ग्रह पर सूर्य पश्चिम दिशा में तथा सूर्यास्त पूर्व में होता है। दोस्तों देखिए, सौरमंडल का दो ही ऐसे ग्रह है जहां पे सूर्य का उदय जो होता है पश्चिम दिशा में होता है तथा सूर्यास्त जो है पूर्व में होता है। कौन कौन से ग्रह? देखिए दोस्तों, एक शुक्र जो हम आपको बताए थे शुक्र था, और एक हमारा अरुण है, यूरेनस है। इसे लेटा हुआ ग्रह के नाम से भी जाना जाता है। यानी जो यूरेनस अरुण है उसे लेटा हुआ ग्रह के नाम से भी जाना जाता है। यह दूरबीन से देखने पर हरा दिखाई देता है। यह सूर्य के परिक्रमा चौरासी वर्षों में पूरा करता है। दोस्तों सिंपल सी बात है, जो जितना दूर होगा, जितना दूर उसको सूर्य से दूरी तो बढ़ते जाएगा, और यदि दूरी बढ़ेगा तो उसे परिक्रमा करने में समय तो अधिक लगेगा ही लगेगा। इसलिए अरुण जो है इसे सूर्य के परिक्रमा करने में कितना लगता है? चौरासी वर्षों का समय लगता है। हमारा यह देखिए दोस्तों, यह अपने अक्ष पर पूर्व से पश्चिम की ओर घूमता है। सही बात है दोस्तों, यदि पूर्व से पश्चिम की ओर घूमेगा तो इसका जो सूर्योदय होगा वह पश्चिम की ओर होगा और सूर्यास्त जो होगा वह पूर्व की ओर होगा। आगे हमारा है वरुण यानी नेपच्यून।
2006 के अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञानी संघ के प्रांत बैठक में वैज्ञानिकों ने वरुण को सूर्य से सबसे दूर स्थित ग्रह कहा। यानी 2006 इसी सम्मेलन में देखिए दोस्तों, इसी सम्मेलन में जो प्लूटो को बौने ग्रहों की श्रेणी में रखा गया है और जो वरुण था उसको सबसे दूर स्थित ग्रह कहा सूर्य से। हमारा अगला है, इसका पहला उपग्रह ट्राई, ट्राइटन है। दोस्तों टाइटन की बात नहीं कर रहे, ट्राइटन, ट्राई, ट्राइटन है जो चंद्रमा से आकार में बड़ा तथा नेपच्यून के सतह से अधिक निकट है। यानी जो है इसका पहला उपग्रह जो है ट्राइटन है, जो चंद्रमा से आकार में तो बड़ा है लेकिन नेपच्यून के सतह से एकदम अधिक निकट है। आगे है दोस्तों, इसकी खोज जो है 1846 ईस्वी में जहान गाले ने की थी। यानी जो है दोस्तों नेपच्यून, यानी वरुण की खोज कब हुई थी दोस्तों? 1846 ईस्वी में जहान गाले ने की थी। और जो अरुण की खोज की बात की जाए दोस्तों, इसे तो हाँ, इसकी खोज सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में विलियम हर्शल ने की थी। दोस्तों यदि हम वरुण की बात करें तो यह हरे रंग का ग्रह है। तो दोस्तों यह थी हमारी ग्रह पर आधारित कुछ महत्वपूर्ण बिंदु। दोस्तों आज हम लोग महत्वपूर्ण जो बिंदुओं की चर्चा की है। दोस्तों हम आगे भी वीडियो में आपको से मिलेंगे। दोस्तों मिलते हैं आपसे एक अन्य नए वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।